देश के नए आर्मी चीफ जनरल मुकुन नर्वडेग ने शनिवार को अपनी पहली प्रेस कॉंफरेंस में विश्वास भरा पैगाम देते हुए कहा कि सुरक्षा हमारी प्राथ में एकता है सुरक्षा के साथ किसी भी तरहा का समझोता नहीं किया दा सकता उन्होंने कहा संसद चाहे तो पीयो के पर भी कारवाई करेंगे सेना प्रमुक ने कहा यह संसद यह संकल्प है कि संपूर कश् यह भारत का हिस्सा है आर्मी चीफ ने कहा कि सीडियेस का बनना महत्वपूर कदम है सीडियेस के गठन से सेना को मजबूती मिलेगी उन्होंने कहा कि तीनों सेनाओं के बीच तालमेल जरूरी है हम भविश्य की चुनौतियों और खत्रों को ध्यान में रखकर प्लैनिंग करेंगे और प्रात्मि बेट में कहा पाकिस्तान सुरक्षा परिश्यद और महासचिव से अनुरोध कर रहा है कि वे पाकिस्तान और भारत के बेच किसी विनाशकारी जंग को रोकने के लिए निर्डाय कदम उठाएं साथ ही दमु कश्मीर में मानव अधिकारों के घोर उलंगन और कश्मीरी लोगों को उनका आत्म निर्णे का अधिकार दिलाने की पहल करें संतिराष्ट चाठर को सम्मान देने पर हुई चर्चा में अकरम ने कश्मीर के मुद्दों पर जोर दिया और भारत के खिलाफ ऐसे आरोप लगाए जो सचाई से कोसुदूर है पाकिस्तानी प्रतिनिधी ने कहा कि भारत से जो संकेत मिल रहे हैं वो उसके पाकिस्तान के प्रती आकरमक इरादों को बयान कर रहे हैं अक्रम ने इस बात के पक्ष में भारत द्वारा जारियोस नक्षे का उलेख किया जिसमें पाकिस्तान के कबजे वले कश्मीर और गिलगित बाल्टिस्तान को भारतिय छेत्र के रूप में दिखाये गया है। जैपुर जा रही थी 26 यात्री गुर सहाई गंज और सब्तरा यात्री छिवरा मव से सवार हुए थे। म्रतकों में कुछ यात्रियों के शेव पूरी तरह जल चुके हैं। उनकी पहचान करना भी मुश्किल है। पीम नरेन मोदी और उत्तर प्रतेश के मुक्रमंत्री योग कॉलिज तिर्वा में भरती खराया गया है। दो यात्री पूरी तरहां स्वस्त थे जिन्हें घर घिश दिया गया है। 18-20 यात्री लापता हैं। आईची मोहित अगरवाल के मुताब एक शब बहुत बुरी तरहां से जल चुके हैं। डिने टेस्ट से उनकी पहचान की ज पहच थी हो सकता है। उसमें 60-30 सवार हो। टकर के बाद आग लगी और अफ़रा तफ्री का माहौल बन गया। लोगों ने बस से निकलने की कोशिश की लेकिन 10-12 लोग ही उतरने में कामियाब हो सके और बांकी लोग फस गये और जिन्दा जल गये। प्रधान मंत्री नरि लोगों को अपनी जान गवानी पड़ी है। मैं मृत्कों के परिजनों के प्रती अपनी संवेदनाय प्रकट करता हूं। साथ ही घायलों के शीक्र स्वस्त होने की कामना करता हूं। मुख्यमंत्री युग्यादी तेनाथ ने हादसे पर दुख जताया है और कोहरे को हाद से की वज़ा बताया है। सरकार की ओर से मृत्कों के परिवार को दो दो लाख रुपे और घायलों को पचास हजार रुपे मौाफ़द दिया जाएगा। से ना निकाला जाए सरकार को C.A. और N.R.C. पर विचार करना चाहिए हाला कि इस मुद्दे पर P.M. मोधी ने ममता बेनर्जी को जवाब देते हुए कहा कि वो यहां किसी अन्यकारिक्रम में शामिल होने आए हैं। इस मुद्दे पर दिल्ली में बात होगी। इसके साथ ह P.M. मोधी ने C.M. ममता को दिल्ली आने के लिए भी कहा है। पश्चिम बंगाल के राजपाल, जगदीब, धंखर और कोलकाता के मेर और बंगाल की शहरी विकास और नगरपाली का मामलों में मंतरी फिरहाद खान ने P.M. मोधी का एरपोर्ट पर स्वागत किया। इसके ब पर निशाना साधा और कहा शराब माफिया पर रोक लगाने के लिए C.M. कबलनाथ जो तरक दे रहे हैं उससे मैं संतुष्ट नहीं हूँ। अगर ऐसे ही शराब माफिया को खत्म करना है तो उसकी होम डिलिवरी करवा दीजे। शिवरा सिंग ने कहा कि महात्मा गांधी की 150 पी जेयंती वर्ष में मध्ध प्रदेश को नशे में ना डुपोएं। उन्होंने कहा कि वे किसी तरहा का पत्र युद्ध नहीं चाहते। उन्होंने C.M. कबलनाथ को पत्र का जवाब देने के लिए धन्यवाद भी दिया लेकिन कहा कि उनका जवाब उन्हें का सरकार कोई नगी दुकान थोड़ी खोल रही है। और उब दुकान तो मूल दुकान के साथ लाइसेंसी खोलेगा। नीती के अंसार मुखमंतरी जी का फत्र में कहा है। नीती के अंसार कोई नई दुकान नहीं खुल रही है। बरन मूल दुकान का लाइसेंसी दी चाहे तो कुछ सर्तों के आदिन मूल दुकान के साथ उसकी उब दुकान खोल सकता है तो मूल दुकान सरकार नहीं खोल रही है वो तो लाइसेंसी खोल रहा है उब दुकान परमानी मुखमंत्री ये बताइए लाइसेंसी जो उब दुकान खोल रा है उसमें क्या गन्य का जूस बिकेगा क्या गाय का दूद बिकेगा मक्षन पनीर बिकेगा उनमें बिकेगा क्या क्या उनमें सराब नहीं बेची जाई और ये कहना कि नहीं नहीं दुकान हम नहीं खोल रहे हैं लाइसेंसी उप दुकान खोल रहा है कैसा तर्ग है कौन से सलाकार आपको सला दे रहे हर गाव में खोल दो सरा आपकी दुकान हर गाम गाय को हम दिले भी करवा दो घर पर ही सीधे पहुंच जाया भाई प्योप अगर आपका तरीका यह माफियां को खतम करने का कि संख्षित अपराद माफिया इससे खतम होंगे तो दुकाय को इतना बड़ा आपकारी रहा कामला बनाये क्या उनकी जिम्मदारी नहीं है कि अबैद रूप से सराव अगर कहीं बिच्ची है तो वो कारवाई करें रोकें यह तर्ग माननी मुखमंत्री जी गले में उतरने वाला नहीं बाजपानेता शिवराज सिंग्चोहान ने कहा कि मुखमंत्री कमलनाज जी का मेरे पत्र के जवाब में जो जवाब आया है मेरे साथ साथ प्रदेश को आहत करने वाला है किसी जिवेदार सरकार से ऐसे गैर जिवेदाराना रवये की उमीद ना थी मुख्यमंत्री कमल नाजी ऐसे कुतर्क दे रहे हैं जो गले से नहीं उतरता है शिवराज ने कहा कि उनकी रुची किसी जीत हार में नहीं है महात्मा गांधी के 150 में जेंती वर्ष में हम मध्रप्रदेश को ऐसा ना बनाए कि मध्रप्रदेश निशे में डूप जाए उनका कहना है कि पत्र द्वारा सीम द्वारा दिये गए तरक से स्तंतुष्ट नहीं हूँ जवाब गले में उतरने वाला नहीं है आपका तरीका अगर ये है माफियाओं को खत्म करने का है तो क्यों इतना बड़ा आफकारी अमला बनाया शिवराश ने कहा कि मेरे सीम कारिकाल में शराब की दुकानों की बात जो ये कर रहे है तो मैं आपको बता दू, 2011 से 2018 तक एक नई दुकान नहीं खुली शराब की उल्टा हमने तो दुकाने बंद की है उन्होंने कहा कि सीम कमलनाथ ने एक टीम बना रखी है जो मेरे कोँछ कहते ही कुतारक शूरू कर देती है मैं फिर कह रहा हूँ मैं कोई पत्र युद्ध नहीं चला रहा मैं इसलिए भी ये बहस जिट इसलिए भी ये बहस नहीं छड़ रहा कि कौन जीता कौई कौन हरा मुझे नहीं मेरी रुची के अवल इस बात में है कि महात्वा गांधी जी की एक सो पचासवी एक सो पचासवा जैनती का वर्स है इस बर्स में मद्रप्रदेश को ऐसा हम ना बनाए कि वो मद्रप्रदेश के पूर्व मंत्री और दतिया विधान डॉक्टर नरोतम मिश्राब दतिया विधान सभध छेतर के वसई गाउं पहुचे जहां ग्रामीडों ने उन्त का फूल माला से पहना कर स्वागत किया इस दोरान नागरिक्ता संशुधन कानून गारेकरम को समोदित करते हुए डॉक्टर नरोतम मिश्रा ने कहा कि भारती जिन्ता पार्टी उस विचार धारा की विरॉधी है जो भारत के टुकड़े टुकड़े करने की बात लेती है जो जो भारत माता को गाली देते हैं और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाते हैं हम उस हिंदू के भी बिरोधी हैं जो देश को तोलने की बात करता है एक विदेशी महिला आकर देश को लीड करे हम इस बात से सहमत नहीं है एक बिदेसी महला आके लीड कर रही है ये बात कुछ हजम नहीं हो रही है हमारा इस बात पर बिरोध है उसे वो लोग क्यों हिंदू का बिरोध करते हैं और हम को कहते हैं कि हम मुसल्मान बिरोधी हैं ऐसा नहीं है हम विचार के बिरोधी हैं वो विचार अगर कनया के अंदर रहे हैं तो हम कनया का विरोध करते हैं वो कनया जो कहता है कि भारत तेरे किरोंग beside इसी बारत की बरवादी तक जंग हमारी जारी रहेगी कि तुम कितने अब जल मारोगे हर घर से अब जल निकलेगा हम इसविचार के विरोधी हैं हम करया के विरोधी हैं हम कसाव के विरोधी हैं लेकिन हम कलाम के समर तक हैं जो राश्ट लगा हम मुसल्मान के विरोधी नहीं हम उस विचार के विरोधी हैं जो भारत के विरोध की बात करता है हमने कभी मुसल्मान का विरोध नहीं किया भारत के टुकड़े की बात हिंदू करेगा तो हम उसके भी विरोदी हैं हम उन सब के विरोदी हैं जो कस्मीर के अंदर रहते हैं और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाते हैं हमारी बेहन बेटियों की सल जांगों पर गरम सलाकों से पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे गौन देते हम उस विचार के सुनिश्चित करने के बाद स्वास्त मंत्री डियस सिंग देव प्रदेश में मलेरिया मुप्ति अभियान में जुड़ गए हैं जग्दलपूर प्रवास के दौरान सभी कलेक्टर एवं चिकित्सा अभिकारियों की बैठत में सिंग्देव ने सक्त निर्देश देते हुए कहा कि चिकित्सा छेत्र में जरा सी भी लापर वही बर्दाश्ट नहीं की जाएगी शिशुकेयर एवं चिकित्सा को लेकर समूचा अमला 2400 घंटे अलट रहे शिशु यह संसी ओ नियूर नेटल उप्चार के लिए जिन बच्चों को जरुर की कमिया सकती है 24 ऐसी कई या 23 जिलों में हम लोगों ने स्थापित कर लिए है दो और जिले हाल में बागू हो जाएंगे सबसे ज्यादा मौत मलेरिया से होती हैं अब सरकार ने मलेरिया मुक्त 36 कर बनाने का विशेश अभियान चलाया है अब मलेरिया और बच्चों के मसले पर गाउं की आंगन बाड़ी कारिकरताओं से लेकर प्राथनिक स्वास्थ केंद्र और जिरा सिकित साले से लेकर वेडिकल कॉलिज तक अलर्ट पर रहेंगे गाउं गाउं में हर व्यक्ति के स्वास्थ पर निगरानी रखी जाएगी जहां पर रहवासियों ने खाद पदार्टों के सेंपल दे कर खाद समयगरी की मुफ्त जाज करवाए और जाना कि रोजाना की खाद वस्तों में कौन कौन सी वस्तों शुद्ध हैं और कौन सी खाद वस्तों मिला वठी है जाँच अधिकारी धर्मेंदर नुनाईया ने बताया कि आसान आसान विधियों से खाद समध्री की जाँच कर उसकी शुदता बताई जा रही है साथ ही आसान विधियां भी बताई जा रही है जिससे आसानी से जाँच की जा सकती है कॉलोनी वासी चलित वाहन में पहुच का निश्वल्ग जांच करवा रहे हैं दूसरा डिटरजेंट का भी मैंने बदाए कि इसको एक टेश्ट्यूम में रख्यों अच्छे से हलाएंगे अगर डेंस फॉम आ रहा है गहरा जहागा रहा जैसा कि साबुन में आता है और काफी देर तक रहता तो डिटरजेंट की संभाव ना हो सकती है लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं आया तो उस सुद्ध दोस्था है माध्यन से बीजेपी ने शेहर के कई वाडो में लोगों को सीए के बारे में जानकारी दी इसके साथ ही नागरिक्ता संशोधन कानून के पक्ष में जन समर्थन हास्ताक्षर अभियान चलाया इस दोरान जयंत मंडल अध्यक्ष देवेश पांठे ने कहा कि सोन्या गांधी और राहुल गांधी ने एनार्सी को लेकर देश को गुम्रहा किया है नागरिक्ता संशोधन अधिनियम लोगों को नागरिक्ता देने के लिए ना की छीनने के लिए अधिनियम में कहीं भी यह नहीं कहा गया है कि भारत के लोगों की नागरिक्ता छीनी जाएगी यह अधिनियम पडोसी राष्ट्रों से आए नागरिकों के लिए है इस आधिनियम में उन नागरिकों को नागरिकता दी जाएगी जो पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांगलादेश में धार्मिक उत्पीडन के कारण वहां से विस्थापित होकर 31 दिसंबर 2014 तक भारत में प्रवेश कर चुके हैं कि देश में जो मुख्य विपक्षी पार्टी है कांग्रेस सोनिया गांदी और राहूल गांदी के उपर मैं आरोफ लगाना चाहता हूँ कि उन्होंने देश को गुम्रा करने का काम किया है और हमारे यहां पर भाईचारे से सबी लोग साथ में रहते हैं कि उनके उनको जो तो बर्गलाने का हमारे भाईयों को बर्गलाने का और यह सब खड़े सड़ेंतर रच करके इन्होंने देश को एक आग में जग जोने का काम किया है मैं इसकी धोन निंदा करता हूं जो इनका क्रित्ति यहां पर प्रभुत जन संगोश्टी करके और हस्त के लुकसान के लिए नहीं है भारत के नाग्रिकों को और इस दिशा में लगातार काम कर elkaar किना है कि किसान पारंपरी devot मु 드ाइब करेगा तो उसे लाब ही ज्यादा होगा उन्हों ने कहा कि इमकाले इसे किसे किसान समर्द हो किसे पहल है किसे को अर्थी मचलूत से मचीत हों और इसके लिए ज़रूरी है कि हम हमारे पित्सांद साथियों को जो पारम परिक खेती हैं उसे खेती से उनको आगे बढ़ाते होगे उनको पुर्ट साइद करते होगे उनको उद्यानी की फस्ट लो की तरफ हम ले जा सकें और उसी दिशा में बहुत सारे बहुत सारे बहुत सारे कदम हमारी सरकार उठा रही है और ना सरिफ उद्याने की खेती की तरफ हो जाएं बलकि साथी साथ हमारी सरकार की प्रयाज भी है कि हमारा जी किसान का बेटा है जो कि आज पड़ा लिखा है जानकार है पर दो गमपीर रूप से घायल हो गए हैं गायल चात्रों को विजावर स्वास्त केंद्र में भड़की कराया है बाद में दो की हालत गमपीर होने पर उन्हें जिला अस्पताल रेफर कर दिया है जहां उनका इलाज किया जा रहा है घटना उस समय हुई जब रानी ताल हाई स्कूल के दस चात्र दुबेला पिकनिक में गए थे पिकनिक से लोड़ते समय यहाद्सा हुआ स्वचता की तरफ ना तो NCL अधिकारियों का कोई ध्यान है और ना ही सफाई ठेकडार का जबकि सफाई के नाम पर NCL प्रबंदन हर महीने करोडों रुपे पानी की तरह बहा रहा है बावजूद इसके कलोनियों में गंदगी का अंबार लगा हुआ है हवाचलते ही दुरगंद से रहवासियों का जीना तूबर हो जाता है गंदगी की वज़ा से कलोनी सुवरों का अड़ा बन गई है एंसेल अधिकानियों का सचता अधियान सिर्फ काघ्जों तक ही सीमित रह गया है प्रबंदन की लापरवाही से कलोनी सहित रोड के किनारे प्रते दिन गंदगी के धेर बढ़ते जा रहे हैं और एंसेल करमचारी और सफाई ठीकेदार खाना पूर्थी करने का काम कर रहे हैं एंसेल के जेयंत परियोजना के कॉलोनी के अलावा सड़क किनारे गंगी के थे नजर आते हैं जिस कारण आज पास के लोगों को अच्छी खासी परिशानी का सामना करना पड़ रहा है गंगी की धेरों को उठाने और निअमित सफाई करने के लिए कई बार सफाई गरमचारियों को कहा जा चुका है इसके बाववजूत करमचारी और अभीकारी अपनी दून में हैं इन अधिकारियों का लोगों की परिश्यानी की तरफ कोई ध्यान नहीं है जिस करण लोगों की समस्या जयोकितियों बनी ही है मध्यप्रदेश में कई सालों बाद जोड़दार ठंड ने लोगों को हिला कर रग दिया है मध्यप्रदेश के एक मात्र हिल स्टेशन पर सर्दी का सित्म हर रोज बढ़ रहा है पश्मणी के मैदानी इलाकों में बर्फ जम चुकी है पश्मणी का तापमान तो डिगरी हो ग सांस्क्रिटेक ताने बाने तक, चंबर के भीणों से, नकसलवादियों के गड़ जोपडी से महलों तक, ठेलों से मेलों तक पक्डंडियों से सडकों तक गाउ से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राजडीती से कूटनीती तक दखनी आपके हद्ध आप देख रहे हैं दखनी उद्ध